हेलो दोस्तों, once again welcome to our YouTube channel. तो दोस्तों, अगर आप यूट्यूब पर पढ़ाते हैं या फिर आप पढ़ाने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आज आपके लिए ख़ास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी बुक से किसी भी क्वेश्चन का फ़ोटो खींच करके उसकी पीपीटी स्लाइड कैसे बनाएंगे सिर्फ और सिर्फ अपने mobile से। यानी अब आप किसी भी बुक से क्वेश्चनों का फ़ोटो खींचेंगे और उनको क्रॉप करेंगे और अपने mobile में ही उसका पीपीटी सेट करेंगे, जिससे आपको पढ़ाने में बहुत ही आसानी होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपको ये सारा काम कैसे करना है।
तो दोस्तों, बुक से फ़ोटो खींच करके क्वेश्चनों की पीपीटी बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपनी बुक से उन क्वेश्चनों का फ़ोटो खींच लेना है जिनकी आपको वीडियो बनानी है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर एक फ़ोटो खींच करके रखा है, तो इस तरीके से आपको फ़ोटो खींच लेना है। और हमको क्या करना है, देखिए हमें सिर्फ क्वेश्चन का इतना हिस्सा यहाँ पर क्रॉप कर लेना है, यानी इसको फ़ोटो को हमको यहाँ पर क्रॉप कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर लिखा हुआ है और नीचे इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन मैं यहाँ पर क्रॉप कर लेता हूँ। क्रॉप करने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन को यूज़ कर लेना है। मैं यहाँ पर फ़ोटो एडिटर को यूज़ करूँगा। तो हमको अपना Photo Editor App open कर लेना है और यहाँ पर जो हमने क्वेश्चनों का फ़ोटो खींचा है उसको यहाँ पर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमको सिर्फ क्वेश्चन को यहाँ पर क्रॉप करना है। तो यहाँ पर आप नीचे इसको साइड में स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आपको एक क्रॉप का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप क्रॉप फ्री, इस पर आपको टिक कर देना है। इस पर टिक करते ही आपको सिर्फ उतना एरिया यहाँ पर क्रॉप करना है जिसमें आपका क्वेश्चन आया हो। जैसे कि मैं यहाँ पर देखिए यहाँ पर कर लिया है। तो इसको यहाँ पर आप क्रॉप करने के बाद ऊपर सेव राइट का बटन दिखेगा, इस पर आपको टिक कर देना है। इस पर टिक कर देने के बाद ऊपर फिर आपको डाउनलोड का बटन दिखेगा, इस पर टिक कर देना है। और यहाँ से आपको गैलरी का एक बटन मिल जाएगा, इस पर टिक करके इसको अपनी गैलरी में सेव कर लेना। इसी तरीके से आपको जितने भी क्वेश्चन अपनी पीपीटी में सेट करने हैं उतनों का ही यहाँ पर आप फ़ोटो क्रॉप कर लीजिए और उनको अपनी गैलरी में सेव कर लीजिए। इसके बाद हमें दूसरे एंड्रॉयड एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है हैंड राइट प्रो। यहाँ पर आप इसका आइकन भी देख सकते हैं। इनका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट वहां पर क्लिक करके इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप कोई भी ऐप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर हैंड राइट प्रो को ही यूज़ करने के आपको सलाह दूंगा क्योंकि इसमें बैकअप का भी ऑप्शन आता है। तो हमको इसको यहाँ पर ओपन कर लेना है। हैंड राइट pro app को ओपन करने के बाद आपके सामने इसका कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। तो यहाँ पर आपको एक प्लस का आइकन मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में। तो यहाँ पर आपको अपनी नई पीपीटी क्रिएट करनी है तो प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। यदि आप किसी पीडीएफ से पढ़ाना चाहते हैं तो आप उस पीडीएफ को अपनी गैलरी से इंपोर्ट करके उसको यहाँ पर पढ़ाना चालू कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर देखिए नीचे आपको मिल जाएगा न्यू डॉक्यूमेंट। तो हमें यहाँ पर अपने जो फ़ोटो क्लिक करके अपनी गैलरी में सेव किया है उनकी PPT तैयार करनी है, तो हमें न्यू डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का नया इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर मैं आपको इसकी कुछ सेटिंग्स के बारे में पहले बता देता हूँ, उसके बाद में मैं यहाँ पर आपको PPT तैयार करना बताऊँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर ये जो ब्लैक कलर का आइकन दिखा हुआ है, यहाँ से आप अपने पेन का कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए जैसे कि हम ग्रीन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए चलने लग जाएगा, यानी ये आपका digital board की तरह भी काम करेगा। इस पर आप डायरेक्ट ही ऐसे पढ़ा सकते हैं। कोई क्वेश्चन को आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है तो यहाँ पर आप उसको कर सकते हैं। देखिए कितने आसान तरीके से आपके काम करेगा। उसके बाद यहाँ पर ये पेंसिल का आपको आइकन मिल जाएगा, इस पर जैसे आप टिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपनी पेंसिल की मोटाई को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर देखिए जितना भी आप इसको बढ़ाएंगे उतना ही मोटा यहाँ पर लिखती जाएगी। यहाँ पर इरेजर का भी ऑप्शन है, तो आप इरेजर से इसको मिटा भी सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसकी सेटिंग अपने हिसाब से कर लीजिएगा। यह है आपका digital board, यानी आप digital board की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन वगैरह को एक्सप्लेन करने के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। अब हम बात करते हैं कि हमको PPT तैयार कैसे करनी है। तो सिंपली यहाँ पर आपको एक आइकन मिल जाएगा फ़ोटो का, यहाँ पर देखें इस पर क्लिक कीजिए फ़ोटो। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंपोर्ट गैलरी, यानी आप अपनी गैलरी से उन फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे जो आपने mobile से खींचकर तैयार की है अभी क्रॉप करके। तो मैं यहाँ पर इस पर क्लिक कर देता हूँ और जो हमने यहाँ पर अभी फ़ोटो तैयार की है, देखिए हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर आ गया है। तो इस तरीके से आपका पहला क्वेश्चन आ जाएगा। इसको आप ऐसे कोने से स्क्रॉल करके इसको बड़ा कर लीजिए और अपने हिसाब से इसको सेट कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर सेट हो गया है। ठीक है, ये एक पेज पर हमारा पहला क्वेश्चन सेट हो गया। अब हमें अगला पेज ओपन करना है और दूसरे पेज पर दूसरा क्वेश्चन सेट करना है। तो यहाँ पर देखिए आपको एक प्लस का आइकन मिलेगा। इस प्लस के आइकन पर क्लिक करते ही आपके सामने अगला पेज ओपन होगा। फिर अगले पेज में आपको यहाँ पर फ़ोटो वाले बटन पर क्लिक करना है। फिर इंपोर्ट गैलरी, यानी गैलरी से आपको अपना क्वेश्चन सेलेक्ट करना है और फिर इसको यहाँ पर इंपोर्ट कर देना है। तो यहाँ पर देखिए आपके दूसरे पेज पर आपका दूसरा क्वेश्चन सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको सेट कीजिए। फिर उसके बाद एरो के बटन पर क्लिक कीजिए, फिर बैक हो जाइए। फिर तीसरा पेज ओपन कीजिए और फिर फ़ोटो पर क्लिक कीजिए और फिर अपनी गैलरी से तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए। तो देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। तो इस तरीके से आप जितने भी आपके क्वेश्चन होंगे वो इसी तरीके से आप अगला पेज लेते जाएंगे और फिर उसमें एक क्वेश्चन ऐड करते जाएंगे, यानी एक पेज पर आपका एक क्वेश्चन होना चाहिए। और यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं, यहाँ पर आप क्वेश्चन को एक्सप्लेन भी कर सकते हैं ऐसे।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो ये आपकी पीपीटी तैयार हो गई है। फिर हम देखें यहाँ पर इसको एरो के बटन पर क्लिक करेंगे और बैक करेंगे। यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन हो गया, फिर एरो के बटन पर क्लिक करेंगे, पहला क्वेश्चन हो गया। तो जैसे ही आप पढ़ाना चालू करेंगे तो यहाँ पर देखें सबसे पहले क्वेश्चन से पढ़ाना चालू करेंगे, इसके बारे में आप एक्सप्लेन कर देंगे बड़े अच्छे से। फिर उसके बाद आपको एरो के बटन पर क्लिक करना है, यानी आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। देखिए फिर आप इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करेंगे, फिर आपको एरो के बटन पर क्लिक करना है, फिर आपका अगला क्वेश्चन ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से आपकी पीपीटी में जितने भी क्वेश्चन हो गए वे सारे यहाँ पर एरो के बटन पर क्लिक करके आते जाएंगे और आप उनको अच्छे से एक्सप्लेन करते जाना और अपना वीडियो तैयार कर लेना। तो इस एंड्रॉयड एप्लीकेशन की मदद से आप यूट्यूब पर अच्छी वीडियो बना सकते हैं और अपने क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।